हाय एवरीवन, आज है हमारा लेसन नंबर 14 एंड आज मैं आपसे बात करूंगा फ्रंट फुट लैंडिंग के ऊपर। Front foot landing fast bowling के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है और इस चीज़ को लेके उतना ही ज़्यादा डाउट रहते हैं कि आपका फ्रंट फुट लेग कैसे होना चाहिए, ब्रेस होना चाहिए, किसी बॉलर का बेंड रहता है, तो इस चीज़ को लेके काफ़ी ज़्यादा डाउट रहते हैं। और आज कोशिश करूंगा कि आपके जितने भी आपके जो डाउट होते हैं वो सबको क्लियर कर सकूं और आप एक अच्छे से बॉल डाल पाओ। फ्रंट फुट लैंडिंग के ऊपर जितने भी आपके डाउट रहते हैं उन सबको मैं क्लियर कर सकूँ। अगर फ्रंट फुट लैंडिंग की बात करी जाए तो जनरली बॉलर के दो तरीके से ही पैर आते हैं, या तो कुछ लोगों के बिल्कुल एकदम पैर एकदम ब्रेस रहता है और कुछ लोगों का बेंड रहता है। अब इसमें ध्यान रखने वाली बात होती है कि काफ़ी ज़्यादा डाउट ये रहता है कि हमें Brace Front Leg करना चाहिए नहीं करना चाहिए। एनसी के अंदर जो चीज़ बताई जाती है मैं आपको वो बताना चाहता हूँ। अगर आपका फ्रंट फुट बेंड है, अगर आपका फ्रंट फुट बेंड भी होता है तो वो उसी एंगल पे रहना चाहिए। मतलब कहने का क्या है, जैसे अगर आपका फ्रंट फुट बेंड हुआ तो ये उसी एंगल पे स्टिल रहना चाहिए, ऐसे क्लैप्स नहीं करना चाहिए। अगर आपका ये एंगल चेंज हो रहा है तो आपको उसको ठीक करने की ज़रूरत है, लेकिन अगर आपका बेंड भी है लेकिन उसी जगह पर है, फर्म है, तो उसमें आपको चेंज करने की कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती। इंटरनेशनल क्रिकेट में ऐसे बहुत एग्जाम्पल है और जो बॉलर बहुत हाई वन फोर्टीज और हाई वन थर्टी फाइव या फिर उससे भी ज़्यादा बॉल डालते हैं, ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल है। Ishant Sharma, Mitchell Starc, Dale Steyn, बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल है जिनके पैर फ्रंट फुट ब्रेस नहीं होता लेकिन फिर भी वो बहुत तेज़ी से बॉल डालते हैं। तो इससे कहने का मतलब क्या है कि आपका जो फ्रंट फुट लैंडिंग है वो अगर बैंड भी होती है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपका एक फर्म बेस होना चाहिए, यहाँ पे स्ट्रॉन्ग होना चाहिए आपका फ्रंट फुट लैंडिंग, ऐसे क्लैप्स नहीं कर जाना चाहिए। अगर आपका एंगल चेंज हो जा रहा है, मतलब आप बॉल डालने आए और आपका पैर पड़ो और ऐसे गिर जा रहे हो तो दिक्कत है उसमें, तब आपको ठीक करने की ज़रूरत होती है। और अगर आपका फ्रंट फुट ब्रेस है, अगर बिल्कुल सीधा पड़ रहा है तब तो बहुत अच्छी बात है, अगर आप बिल्कुल सीधा रहना तो अच्छा होता है, ये सबसे बेस्ट तो यही माना जाता है। लेकिन अगर बैंड भी हल्का होता है तो उसमें आपको ध्यान रखना है कि आपका एंगल ना चेंज हो, आप फ्रंट फुट आपका स्ट्रॉन्ग पड़ना चाहिए, तो वो चीज़ इसमें आपको ध्यान रखनी है। तो अपने माइंड से ये निकाल दे कि आपको Brace Front Leg ही करना है तभी आप तेज़ बॉल डाल पाएंगे, ऐसा नहीं है। आपका मेन जो पॉइंट है वो आपको स्ट्रॉन्ग रखना, फर्म रखना है लैंडिंग के टाइम पे। इसी के साथ में आपको एक चीज़ और क्या ध्यान रखनी है, आपका जो स्ट्राइड लेंथ है वो बहुत ज़्यादा लंबा नहीं होना चाहिए। वो बहुत ज़्यादा जब लंबा होगा तो आप बहुत ज़्यादा खोल लोगे तो वो आप बॉल के ऊपर चढ़ के नहीं बॉल डाल पाओगे। कहने का मतलब है जो ना तो बहुत छोटा हो ना बहुत ज़्यादा लंबा हो, आपको एक ऐसे स्ट्राइड लेंथ रखना है कि अगर आपका बैक फुट यहाँ पड़ रहा है तो आप नो बॉल की क्रीज तक आए और आप ऊपर से चढ़ के बॉल डाल पाए। अब वो चढ़ना कब होगा, जब आप अपने पैर को जब आप हवा में आते हैं, जंप के बाद जब आपका पैर उठता है तो उठने के बाद इसको अपनी तरफ पुल करेंगे, तो जब आपका फ्रंट फ्रंट आर्म के साथ में ये चीज़ आपके ऐसे पुल होके आएगी तो आपका पैर भी स्ट्रॉन्ग रहेगा, स्टेबल रहेगा एंड आप ज़्यादा ऊपर से चढ़ के डाल पाओगे, तो आपका जो वेट ट्रांसफ़र है वो बहुत अच्छा होगा। फ्रंट फुट लैंडिंग के अंदर वेट ट्रांसफ़र होना सबसे ज़्यादा क्रूशियल होता है। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, जब आप जंप में आते हैं उसके बाद बैक फुट लैंडिंग है, जब आपका पैर और हाथ ऊपर जाता है नॉन में, तो आप इसको यहाँ पे पुल करें अपनी तरफ, जिसको कि स्विंग लेग रिट्रैक्शन भी बोलते हैं। इससे क्या होता है, जब आप इसको अपनी तरफ खींचेंगे हाथ के साथ में तो आपकी जो पीछे की बॉडी है ये ऊपर जाती है, आगे भागती है, तो ज़्यादा फोर्स लगा पाते हैं। ये एक तरीके से अगर मैं इसको साइंस बताऊँ इसके पीछे, ये हमारी जो काइनेटिक एनर्जी हम रनअप में आते हैं तो हम काइनेटिक एनर्जी अपनी बिल्ड करते हैं। उसके बाद में क्या होता है, जैसे अगर आप एग्जांपल के तौर पे बताऊँ तो हम गाड़ी में बैठे हो, आप स्कूटर पे या कहीं भी बाइक पे हो, तो एकदम से हम ब्रेक मारते हैं तो हमारी बॉडी एकदम आगे जाती है, झटका लगता है आगे की तरफ। तो सेम चीज़ होती है, आप जब भाग कर आओगे, जंप लोगे एंड इसको पुल करके होल्ड करोगे, यहाँ पे ब्रेक एक तरीके से ब्रेक का काम करता है। उसके बाद में अब ये आएगा तो आपको ट्रांसफ़र होगा वेट और आप ज़्यादा तेज़ आगे बॉल डाल पाओगे। तो आपको वेट ट्रांसफ़र करना है। दूसरी चीज़ आपको ये स्ट्रॉन्ग रखना है, ये आपको यहाँ पे आके तेज़ लगना चाहिए, ऐसे नहीं कि आपने बस आए और आपने ऐसे डाल के चले गए। जितना आपको ये फ्रंट फुट आर्म के साथ में, फ्रंट आर्म और फ्रंट लेग, जितना आप इसको इस तरीके से लेके आओगे उतना आपका आगे वाला बॉल भी तेज़ होगा और ज़्यादा तेज़ भी बॉल फेंक पाओगे। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि एक तो आपका स्ट्राइड लेंथ बहुत ज़्यादा ना हो और अपनी तरफ आप इसको पुल करें, फ्रंट आर्म के साथ में एक लिंक बने। कहने का मतलब है जो आपका एल्बो और जो आपका नी है ये एक साथ ऊपर गया, एक्शन में है, ऊपर गया एंड यहाँ से पुल किया इस तरीके से। तब इसको पुल करोगे तो आप मेरे देखोगे बॉडी पीछे वाली आगे की तरफ जाती है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। इन चीज़ों को आप ठीक करने के लिए क्या कर सकते हैं उसके मैं आपको ड्रिल बताना चाहूँगा और चलते हैं अपनी ड्रिल्स की तरफ।
पहली ड्रिल के अंदर आपको एक थेराबैंड का यूज़ करना है एंड इसको आपको पैर में फंसाकर अपने पैर को और हाथ को एक कॉम्बिनेशन में आपको अपनी तरफ पुल करना है, जिससे कि आप स्विंग लेग रिट्रैक्शन कर पाओ। दूसरी ड्रिल के अंदर आपको थेराबैंड को अपने नी के अराउंड रैप करना है एंड वहाँ से पीछे जाने के बाद आपको पैर को एकदम सीधा रख के होल्ड करना है। इस पोजीशन को एटलीस्ट थर्टी सेकंड के लिए होल्ड करें एंड तीन से चार सेट्स के परफॉर्म करें। ऐसे चैनल पर बने रहें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much.